नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Khabar HP और आइए वक्त हो गया Himachal Pradesh के ताजा और बड़ी खबरों को जानने का। बताएंगे सभी खबरें एक एक करके एवं विस्तार से। उससे पहले आप Himachal Pradesh के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की पहली बड़ी खबरें।
सीएम सुक्खू बोले, हमें ओल्ड पेंशन देने की सजा मिली, फॉरेन फंडिंग के लोन में केंद्र ने कर दी कटौती। जी मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने विधानसभा में कहा कि उनकी सरकार को ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करने की सजा मिली है। यह ओपीएस लागू करते ही केंद्र सरकार ने फॉरेन फंडिंग की लिमिट में कटौती कर दी है। वह भाजपा विधायक विपिन परमार के सवाल का जवाब दे रहे थे। परमार ने एशियन डेवलपमेंट बैंक के टूरिज्म प्रोजेक्ट को लेकर जवाब चाह रहे थे, जिसमें उनके चुनाव क्षेत्र के मेंझा में भी एक मैरिज डेस्टिनेशन बनाना था। वहीं मुख्यमंत्री ने कहा कि हिमाचल में ओल्ड पेंशन को लागू करने के बाद फॉरेन फंडिंग के प्रोजेक्ट की लिमिट को कम कर दिया गया। वह पिछले 5 साल में हिमाचल को 10,000 करोड़ एक्सटर्नल एडिट प्रोजेक्ट में मिल गए थे, लेकिन अब भारत सरकार के डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स ने इस लिमिट को कम करके 2944 करोड़ कर दिया है, यानी करीब 6500 करोड़ की कटौती इसमें हुई है। हर बार मिल रहे सिर्फ आश्वासन, वित्तीय लाभ न मिलने पर HRTC सेवानिवृत्त कर्मी नाराज। जो सेवानिवृत्त कर्मचारी वृद्ध अवस्था में अपने वित्तीय लाभों की प्राप्ति के लिए बार बार सरकार व प्रबंधन से मांग पत्रों के माध्यम से गुहार लगाते रहते हैं, परंतु उन्हें केवल आश्वासनों के अतिरिक्त कुछ हासिल नहीं होता है। यह मुद्दा हिमाचल परिवहन कर्मचारी कल्याण संगठन की बैठक में उठा। वहीं हिमाचल परिवहन कर्मचारी कल्याण संगठन की बैठक प्रधान विधि सिंह की अध्यक्षता में हुई। इस दौरान सेवानिवृत्त कर्मचारियों की दिक्कतों पर चर्चा की गई। बता दें कि प्रधान विधि सिंह ने बताया कि मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू पहले विपक्ष में रहते हुए परिवहन से संबंधित समस्त कर्मचारियों के ज्वलंत मुद्दों को पूर्व सरकार के समक्ष उठाते रहे हैं। वहीं सेवानिवृत्त बुढ़ापे की दहलीज पर बैठे हैं। वे वित्तीय लाभों के भुगतान न होने से काफी रुष्ट हैं। उन्होंने सीएम से इन वित्तीय लाभों के लिए गुहार लगाई है। हिंदू बन लड़की भगाई, राजौरी में किया निकाह, मंडी के बल्ह में पेश आया लव जिहाद का मामला। जब मंडी जिला की बल्ह तहसील के एक गांव की युवती के साथ लव जिहाद का मामला सामने आया है। जम्मू कश्मीर के एक युवक ने सोनू बन बल्ह तहसील की एक लड़की को अपने प्यार के जाल में फंसाया और फिर उसे राजौरी ले गया। यहां पहुंचने के बाद पता चला कि सोनू हिंदू नहीं है, बल्कि उसका असली नाम अयाज खान है। राजौरी में जबरदस्ती युवती का धर्म परिवर्तन करवाकर निकाह किया गया। कई दिन युवती को कमरे में बंद कर मारपीट की गई। किसी तरह से युवती ने अपने मां बाप के पास अयाज खान का आधार कार्ड भेजा तो माता पिता ने बेटी की गुमशुदगी की FIR दर्ज करवाई। वह पुलिस मां बाप को संग लेकर राजौरी से बेटी को तो ले आई, लेकिन आरोपी फरार हो गए। नई ऊर्जा नीति लाएगी प्रदेश सरकार, सुक्खू बोले पूर्व सरकार ने हिमाचल के हितों को बेचने का किया प्रयास। जे प्रदेश सरकार नई ऊर्जा नीति के तहत काम करेगी, यह बात मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कही। विधानसभा में एक सवाल के जवाब में सीएम ने कहा कि पूर्व सरकार के कार्यकाल में हिमाचल के हितों को बिजली परियोजनाओं को बेचने का प्रयास किया है।
कांग्रेस के समय में हिमाचल का शेयर 12% था, लेकिन पूर्व सरकार के समय में शुरुआती 10 साल तक 4%, 10 से 25 साल तक 8% और 25 से 40 साल तक 12% तय किया गया। अब राज्य सरकार ने नई नीति में बदलाव किए हैं। अब इस पॉलिसी में ही हिमाचल में परियोजना लगाने की अनुमति मिलेगी। उन्होंने कहा कि नई ऊर्जा नीति के तहत SJVN ने राज्य सरकार को पत्र भेजा है और वह सरकार से बातचीत के लिए तैयार है। नौकरी बचाने के लिए प्रदर्शन, आउटसोर्स कोविड स्टाफ ने विधानसभा के दौरान घेरी सरकार। जी हां, अपनी नौकरी बचाने के लिए बुधवार को मानसून सत्र के तीसरे दिन विधानसभा के नजदीक चौड़ा मैदान में आउटसोर्स पर रखे गए कोविड स्टाफ के कर्मचारियों ने प्रदर्शन किया। उनकी मांग थी कि सरकार 30 सितंबर के आगे भी उनकी सेवा को बढ़ाएं और रिलीविंग ऑर्डर पास लें। इन कर्मचारियों ने चौड़ा मैदान में एकत्रित होकर प्रदर्शन किया। कर्मचारियों की ओर से आरोप लगाया जा रहा है कि सरकार इन्हें रिलीविंग ऑर्डर जारी कर नौकरी से बाहर का रास्ता दिखाया है। दरअसल हाल ही में इन्हें 30 सितंबर तक एक्सटेंशन दी गई थी, लेकिन एक्सटेंशन के साथ ही टर्मिनेशन ऑर्डर भी जारी हो गए हैं। वहीं कर्मचारियों का मानना है कि 30 सितंबर के बाद ये अपनी सेवाएं नहीं दे पाएंगे। वहीं कांग्रेस ने सत्ता में आने से पहले वादा किया था कि रेगुलर पॉलिसी आउटसोर्स के लिए बनाई जाएगी, लेकिन अब सरकार इन्हें बाहर का रास्ता दिखाकर इनके साथ अन्याय कर रही है। अभी और आएंगी आपदाएं, डायनों से युद्ध हार गए देवता, काले महीने में 7 युद्धों में 4 डायनों ने जीती। जे आपदा की मार से जूझ रहे हिमाचल प्रदेश में आने वाले समय में भी ऐसी और आपदाएं भी आएंगी। भूस्खलन, बाढ़, भूकंप और बड़ी दुर्घटनाओं से अकाल मौतों का शिकार लोग बनेंगे। इस बात की देववाणी मंडी जिला के तुंगल क्षेत्र के प्रसिद्ध शक्तिपीठ माता बगलामुखी मंदिर से सहेली में 68वीं वार्षिक जाग के दौरान माता ने अपने गुर के माध्यम से की है। सदियों से हर वर्ष भादो महीने यानी कि काले महीने में देवी देवताओं और डायनों के बीच होने वाले युद्ध के परिणाम के बाद मंडी के देवी देवताओं इस तरह की देववाणी करते हैं। इस बार देवी देवताओं और डायनों के बीच हुए 7 युद्धों में डायनों की जीत हुई है। माना जाता है कि डायनों की जीत होने से अगले एक वर्ष फसलें अच्छी होंगी और महामारी के प्रकोप से भी जनता बचेगी, लेकिन भूकंप, भूस्खलन, बाढ़ और बड़ी दुर्घटनाओं में जानमाल का नुकसान बड़े स्तर पर होगा। लिंग जांच पर झोलाछाप डॉक्टर अरेस्ट, बरनाला, मोहाली, सिरसा की विभागीय टीमों ने दबोचा शातिर। जी हां, स्ट्रिंग ऑपरेशन के दौरान लिंग की जांच करने वाले झोलाछाप डॉक्टर को स्वास्थ्य विभाग ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी डेराबस्सी हाईवे पर मिनी बस में अपना देसी दवाखाना चला रहा था। यह कार्रवाई बरनाला जिला मोहाली और सिरसा हरियाणा की स्वास्थ्य विभाग की टीमों ने संयुक्त रूप से की है। आरोपियों की पहचान कृष्ण कुमार हाल निवासी डेराबस्सी और मूल रूप निवासी राजस्थान के रूप में हुई है। पुलिस ने डेराबस्सी सिविल अस्पताल के SMO doctor Dharmendra Singh की शिकायत पर आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर उसे गिरफ्तार कर 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। वहीं बरनाला के civil surgeon doctor Jasbir Singh Aulakh ने बताया कि उन्हें सूचना मिली थी कि कुछ झोलाछाप डॉक्टर गर्भवती महिलाओं के गर्भ में पल रहे बच्चे के लिंग जांचने के नाम पर गैरकानूनी काम कर भोली भाली जनता को बेवकूफ बनाकर पैसे लूट रहे हैं। वह डेराबस्सी में झोलाछाप भूषण फैक्ट्री के सामने सड़क किनारे मिनी बस खड़ी कर यह गोरख धंधा चला रहा है।
हिमाचल विधानसभा में गूंजेगा बेसहारा पशुओं का मामला, कांग्रेस एमएलए भवानी पठानिया का संकल्प, पालतू पशु छोड़ने वालों को हो सजा। जी हां, हिमाचल प्रदेश विधानसभा के मानसून सत्र में राष्ट्रीय आपदा पर 3 दिन की तपिश के बाद आज पशुओं को बेसहारा छोड़ने का मामला सदन में गूंजेगा। कांग्रेस विधायक भवानी सिंह पठानिया ने इस मामले पर सदन में चर्चा की मांग कर रखी है। मैं भवानी पठानिया पालतू मवेशियों को छोड़ने को संगीन जुर्म बनाने और इसके लिए जुर्माने के साथ 1 से 3 साल तक की सजा का प्रावधान करने के लिए सदन से नीति बनाने की मांग करेंगे। हालांकि इस समस्या के लिए पशुपालन विभाग पशुओं की टैगिंग करता है, वह बावजूद इसके लोग मवेशी को आवारा छोड़ देते हैं, क्योंकि ऐसे लोग को सजा देने का प्रावधान नहीं है। ऐसे में आज सदन में इस बार विचार विमर्श के बाद कार्रवाई के प्रावधान को कानून या नीति बनाने पर विचार होगा। राष्ट्रीय आपदा प्रस्ताव पर समर्थन न देकर भाजपा ने प्रदेश के लोगों के साथ किया धोखा, सीएम सुक्खू। जय हिमाचल विधानसभा का मानसून सत्र जारी है। इस दौरान प्रदेश सरकार ने सदन हिमाचल आपदा को राष्ट्रीय आपदा घोषित करने को लेकर संकल्प प्रस्ताव पेश किया। वह सदन में बहुमत मिलने पर संकल्प प्रस्ताव पास हो गया है। हालांकि विपक्ष द्वारा प्रस्ताव पर समर्थन न देने को लेकर मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू ने भाजपा विधायकों और नेता प्रतिपक्ष पर तीखा हमला बोला है। वह सीएम ने भाजपा पर आपदा के समय राजनीतिक रोटियां सेकने और हिमाचल के लोगों के साथ धोखा करने का आरोप लगाया है। देश के सबसे लंबी रूट की HRTC बस सेवा बंद, 15 नवंबर के बाद मनाली से चलेगी। लेह से दिल्ली को चलने वाली HRTC की बस सेवा को बंद कर दिया है। यह बस अब अगले सीजन में लेह से दिल्ली को शुरू होगी। वहीं आपदा के कारण सवारियों नहीं मिलने से यह बस अभी लेह के बजाय केलांग से दिल्ली चल रही है, जबकि 15 नवंबर के बाद बस मनाली से आरंभ की जाएगी। वहीं देश विदेश के पर्यटक और आम यात्री अब देश के सबसे लंबी और कई दर्रों के रोमांच भरे सफर का अनुभव नहीं ले सकेंगे। वह लोग निगम की बस में अगले सीजन में ही यात्रा कर सकेंगे। वह 15 सितंबर से केलांग सरचू के रास्ते लेह के लिए यह मार्ग आधिकारिक तौर पर बंद हो गया है। इसको देखते हुए हिमाचल पथ परिवहन निगम की केलांग डिपो ने लेह दिल्ली रूट की बस सेवा को आगामी सीजन तक के लिए बंद कर दिया है। चलते हैं आज शाम की आखिरी खबर। बीएड की 8500 सीटों के लिए दाखिला प्रक्रिया शुरू, आवेदन के लिए इस दिन खुलेगा पोर्टल। जय हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय और सरदार पटेल विश्वविद्यालय मंडी से संबद्ध बीएड कॉलेजों में प्रवेश के लिए आरक्षण रोस्टर के अनुसार श्रेणी संकायवार मेरिट सूची जारी कर दी गई है। इसके साथ ही बीएड काउंसलिंग एवं प्रवेश कमेटी में ऑनलाइन काउंसलिंग शेड्यूल भी जारी कर दिया है। वह प्रदेश कमेटी के चेयरमैन प्रोफेसर BK Shivram ने बताया कि काउंसलिंग के लिए आवेदन को 22 सितंबर को विश्वविद्यालय का पोर्टल खुलेगा। वह जारी मेरिट के अनुसार संयुक्त सामान्य वर्ग में 12,019 J&K migrants में 49, सिंगल गर्ल चाइल्ड में 581, नॉन मेडिकल में 4758 और मेडिकल में 3223 अभ्यर्थी शामिल हैं। वहीं प्रदेश में 75 बीएड कॉलेजों में करीब 8500 सीटें भरी जाएंगी। दोस्तों, आज की खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।